हेलो दोस्तो नमस्कार आज के इस वीडियो में आप सभी को यह बताने वाला हूँ कि आप अपना आधार और अपने पैन कार्ट को जो है कैसे लिंक कर सकते हैं तो इस वीडियो में आप सभी को इसी के बारे में बताऊंगा एकदम सरल तरीके से बताने की पूरी कोसिस अगर आपकी मन में कोई भी सवाल रहता है तो कमेंट बॉक्स में लिखके हमसे पूछ सकते हैं तो चलिए बिना समय गवाई वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है यह चीज़ जो मैं अपने मोवाइल में ही कर रहा हूं सिंपल लोकार रूफल क्रोम ब्राउजर ओपन कर यहां पर आपको गूगल कर देना है क्लिक और क्लिक करने के बाद यहां पर टाइप करना है इंकम टेक्स, इंकम टेक्स लिखने के बाद जो गूगल पर सर्च करना पड़ेगा, जब आप सर्च करेंगे तो यह वाली वेबसाइट जो आपको देखने को मिलेगे, वेबसाइट का नाम जब ही है, यहां पर नीचे के तरफ देखने को मिल जाता है, इंकम टेक्स.gov.in, लोगो जो इसका कुछ इस प्रकार से है, तो सिंपल इस वेबसाइट को जो आपको अपने मॉवाइल पे उपन कर लेना है, तो जैसे क्लिक करेंगे तो यह वेबसाइट उपन हो जाएगी, उपन होने के बाद जो नीचे के तरफ आना है, और यहां पर जो आपको लिंक आधार का उप्सन दिखाए दे रहा होगा, इस पे क्लिक कर देना है, जब आप यहां पे क्लिक करेंगे तो थोड़ी से आपको इंतजार करना पड़ेगा, और यह वेबसाइट जो एक कुछ इस प्रकार से जो ओपन हो जाती है, और यहां पर जो हम कट कर देते हैं, कुछ इस प्रका इस जो मैं आपको करके दिखाता हूँ, दोस्तों हमने अपना पैन नंबर यहां पर टाइप कर दिया, अधार नंबर जो हमने यहां पर टाइप कर दिया, टाइप करने के बाद जो नीचे की तरफ आना है, और यहां पर आपको वेलिडेट का उप्सन दिखाए दे रहा होगा, तो यहां पर क्लिक कर देना है, अब यहां पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको पैन नंबर लिखना है, और फिर से अपना पैन नंबर यहां पर डाल देना है, तो आपको अपना पैन कार्ड उठाई है, जो आपका पैन नंबर है, उसको दोनों में सिंपल आपक बढ़ेगा और यहां पर इपको अपना mobile number लिखना पड़ेगा तो यह तीनों छीजिज मंज आपको भर ना है तो चलिएगो मैं जल्दी से यहां पर pen number बहर देता हूं और mobile number बहर के आगे की process क्या करनी है मैं आप अपजिकाता हूँ तो तो दोस्तों हमने यहां पर अपना pen number भर दिया है दोनों box में यही pen number को जो हमने यहां पर भरा है simple यहां पर mobile number आपको type कर देना है उसके बाद जो यहां पर continue को option दिखाए दे रहा हूँ यहां पर click कर देना है अब जैसे click करेंगे तो जो आपने अपना mobile number डाला था ना उस mobile number पर एक OTP आएगा और उस OTP को जो आपको यहां पर भरना पड़ेगा तो हमारा भाईया OTP आ चुका है चलिए जो हम जल्दी से इसको बहर देते हैं थोड़ी से जो भाई साब यहां पर समय लगेगा तो आप लोगों से माफी मैं मांगना चाहता हूँ तो हमारा जो OTP है वो है 19,21 और यहां पर 6,9 यह हमने जो यहां पर बहर दिया बहरने के बाद जो है यहां पर नीचे के तरफ continue का option दिखाए दे रहा हूँ इस पर क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर बोल रहा है कि हमारा जो OTP है वो हमने एकदम साइसे भरा है तो यहां पर फिर से continue का option दिखाए दे रहा हूँ इस पर क्लिक कर देना है जब आप यहां पे क्लिक करेंगे तो यहां पे जब देख सकते हैं कि हमारा जो pen number है वो यहां पे लिखा हुआ देखने को मिल रहा है जिसको हमने बलर कर दिया है और यहां पे जब देख सकते हैं कि हमारा income tax का option दिखाई दे रहा होगा यहां पे proceed का option दिखाई दे रहा होगा तो यह पहला वाला भॉपसन जो Bशुडिक का उपसन हें हें हम क्लिक कर देना एंकम टेक्स में ये परोसीड वाला उपसन यह पहले ऊपर के तुरफ ही जहें आपको देखने को मिल जाएगा तो इस पर जाप को कर देना है अब जैसे क्लिक करेंगे तो तो यहाँ पो आपको दो ऑउपसं जो यहां पर सेलेक्ट करना पड़ेगा है तो यह देखिए यहाँ पर कट करदें एगר आप स्थी, तो यह गुद्वी के समगेंगे ने कुछ इस प्रहु करना यहां पति में लिए来 कर दिखा देगा है इस कोई कर लोगा ठीक है 24.25 से सेलेक्ट होगा और यहां पर फाइनेंस एर बता रहा है थे 24 और यहां पर जो है 24.25 दिखाए दे रहा हूँ उसके बाद अपको नीचे के तरफ चले आना है और यहां पर जब कर देना है एक लिक कि यहां पर भी जब को सेलेक्ट करना पड़ेगा तो इसमें जो आपको एकदम last में other का option दिखाई दे रहा होगा ये वाला इसको select कर लीजेगा ठीक, select करेंगे जब आप न तो यहाँ पर नीचे के तरफ और भी कई option आजाते हैं तो इसमें जो आपको ये वाला option free for delay वाला option जो दिखाई दे रहा होगा इसको select कर लेना ठीक, ये तीनों चीजों को जो आपको select करना सबसे पहले इसमें 2026-25 इसमें जो आपको 500 other का option देखने को मिलेगा और ये वाले चीज को जो free for delay वाला जो option है पहला वाला option इसको select कर लेना है select करने के बाद जो यहाँ पर continue का option दिखाई दे रहा होगा है इसपे click कर देना जब आप यहाँ पर click करेंगे तो कुछ इस प्रिकार से एक और page open हो जाता है यहाँ पर आपको simple नीची के तरफ आना है और यहाँ पर जब आप आएंगे तो यहाँ पर जब continue का option दिखाई दे रहा होगा इस पे click कर देना है जब आप यहाँ पे click करेंगे तो यहाँ पे जब आप देख सकते हैं कि आपको payment करने को बोलेगा थोड़ी से जब आप नीचे के तरफ चले आते हैं और यहाँ पे जब आप देख सकते हैं कि net banking का option देखने में मिलेगा अगर आपके पास ATM card है तो आप David card वाला option select कर दीजे यहाँ पे David card का option देखने को मिल जाता है और यहाँ पे और भी कई option देखने को मिलते हैं तो जो आपका मन पसंद है वो आप select कर सकते हैं डेविट card का मतलब यह होता भी है कि ATM card अगर आपके पास है जैसे कि state bank का या पंजाब national bank का तो यहाँ पे आप select करके पैसा payment कर सकते हैं तो हम यहाँ पे net banking से अपना पैसा payment करने वाले हैं तो हम यहाँ नेट banking select कर लेते हैं यहाँ पे पैसा payment करना रहता है पैसा भुकतान करना रहता है यानि कि एक हजार रुपए लग रहा है तो एक हजार रुपए जो आपको देना ही पड़ेगा तो वही चीज जो यहां पर पूछ रहा है कि किस जरिये से आप पैसा पेमेंट करना चाहते हैं तो हम आपन कर से लेते हैं उन्ठी की तरह वहाँ पार यहांगे इस्पेर पर कर दो कुल करेंगे तो कुछ इस प्रिकार से एक और पैस अ उपन हो जाएगा तो इसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है और यहां पे यह बोल रहा है कि एक हजार रूपय लगेंगे तो यहां पे पे नाओ को उप्सन दिखाई दे रहा हुगा इस पे क्लिक कर देना आपको जब आप यहां पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रिकार से आप देख सकते हैं कि एक पीज ओपन हो जाएगा इसमें टर्मिंट कंडीशन है तो नीचे के तरफ चले आना है ठीक नीचे के तरफ आने के बाद यहां पे आपको एक छोटा सब बॉक्स दिखाई दे रहा होगा इस पई कलिक कर देना है तो राइट के निशान बन जाएगा और यहां पे जए संभिट का उप्चन दिखाई दे रहा होगा तो इस पर आपको कर देना है क्लिक जब आप यहां पे क्लिक करेंगे तो थोड़ी से जब आपको इंतजार करना पड़ेगा और हमारा जो Net Banking वाला जो पेज है वो ओपन हो चुका है अब यहां पे सिंपल हमको अपना यूजर निम पासवर्ड लिखना है और लॉग इन वाले ओप्सन पे कर देना है क्लिक तो चलिए जो मैं जलती से यहां पे यूजर निम पासवर्ड लिख के आगे की प्रोसेस क्या मैं आप सभी को बताता हूं तो दोस्तों हमने अपना Net Banking का यूजर निम पासवर्ड यहां पे लिख दिया लॉग इन को ओप्सन दिखाई दे रहा हुगा इस पे क्लिक कर देना आपको जब आप यहां पे क्लिक करेंगे ना तो कुछ इस प्रिकार से जो एक पेज ओपन होता है नीचे की तरफ चले आना यहां पर जो हमारा एकाउंट नमबर लिखा हुए और बाकी की चीज़े लिखी हुए हैं कि कैसा पैसा कितने रुपे पेमेंट करना है यह सब ची चुका है 53-29-38 ठीक है तो इसको इस ओटीप की जो हमको यहां पर सिंपल लिखना है तो तीयत्तर 29-39 था हमारा OTP इसको जो हम यहां पर लिख देते हैं लिखने के बाद यहां पर कंफर्म का ओप्सन दिखाए दे रहा होगा इस पर क्लिक करना पड़ेगा हम यहां पर क्लिक करने के बाद यहां पर हमारा पेमेंट हो चुका है मैसेज भी आ चुका है और आपको कुछ भी बैक करने की जरूरत नहीं सिंपल आपको अपने मोगाइल को पकड़े रखना है जो पकड़े रखेंगे तो कुछ इस प्रकार से जो एक पेज उपन हो जाएगा यहां पर बार बार जो यह असिस्टेंट उपन हो जाता है तो इ एक पीडियुप जो है आपके मोगाइल पर डाउनलोड होगी ठीक है चलिए हम चेक कर लेते हैं किदाओंड हुई कि नहीं है तो यहां पर हमारी पीडियप डाउनलोड हो चुका है चलिए नहीं मैं आप से प्र दिखा देता हूँ ठीक है तो इसमें जो है यह है कि हमने जो पैमेंट किया है यस की जानकारी जो जो है इस पीडियोक में है तो इस चीज़ को आफ डाउwnलोड कर लिजिए एभा ठीक चलिए जाँ है फिर से chrombrowser आउजर ओपन कर लेते हैं अब जो आप देख सकते हैं कि हमारा जो पेमेंट है वो हो चुका है अब हमको आगे क्या करना है तो दोस्तों इसके बाद जो आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो सिंपल प्लस का आइकन दिखाई दे रहा होगा तो यहां पर क्लिक कर दीजिए एक नया टैब ओपन हो जाता है उसके बाद जो फिर से गूगल पे जो आपको चले आना है और गूगल पर क्लिक करके यहां पर टाइप करना है इंकम टेक्स लिखने के बाद जैब को उसी वेब करके करके कर देना ही पुर्ण कर लेना है ओपन करने के बाद जो नीची की तरह आना है तो यहां पर जो आपको लिंक अदरार का ओपसन दिक्षा क्लिक करना पड़ेगा तो चड़िए जो यहां पर क्लिक कर देते हैं क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि यहां पर आपको नीचे की तरफ आना है और यहां पर फिर से अपना पिन नंबर और अधार नंबर जो यहां पर टाइप करना पड़ेगा तो चड़िए जो मैं जल्दी से अपना pin number और अधार नमबर जल्दी से टाइप करके और आगे की process ह able to review करके दिखाता हूं तो दोस्तों हमने यहांा पर तो यहां पे लिए अधार शाथ नमबर लिख दिया सापना अधार नंबर लिख दिया है लिखने के क्लिक continue to proceed तो यहां पर आपको continue को option दिखाई दे रहा होगा simple जब आपको कर देना है क्लिक जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रिकार जो एक पेज ओपन हो जाएगा अभी यहां पर आपको क्या करना है कि यहां पर देक सकते हैं कि आपका pen पैन नम्बर और अधार नम्बर जो यहां पर दिखाई दे रहा है एक बार जो मिला लिजिए गा कि जो आपका पैं नम्ब़ है वह अधार नम्बर है वह सेम है की नहीं है तो चाह Dani जो है थुड़ी भी आपके अधार कार्ड में आपका नाम लिखा है जिस स्पेलिंग लिखी है वही स्पेलिंग आपको यहां पर यह वाले बॉक्स में टाइप करना है और आपको अपना मुवाइल नंबर यहां पर लिखना है ठीक यह दोनों चीज़े आपको जल्दी से भर देना है तो चड फिर लिंक अधार का ओपसन दिखाएघ दे रहा होगा इस पर क्लिक कर देना है तो दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका नोटिफिकेशन यहां पे अलग आएगा हमारे में अलग आ रहा है इसलिए आरह था क्योंकि हमारे जो अधार का नाम है rouसमें पि-र-i-ti आई के जगे पे वाई हो गया है ठीक है तो यहां पर जो अलग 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 होने के कारण यह वालन नोटिफिकेसन दिखाए दे रहा तो ऐसा नोटिफिकेसन आपको देखने को नहीं मिलेगा आपको जो एकदम साफ साफ लिखा हुआ देखने को मिलेगा